दोस्तो 2021 महिंद्रा स्कोर प्योर एक्षवी 500 को एक बार फिर हाई अल्टीटूट टेस्टिंग के दौरार स्पाई किया गया है अब दोस्तो आप लोग सबसे पहले कमेंट में ये लिखे कि इनको सिर्फ टेस्टिंग के लिए बनाया गया है उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा दोस्तो दोनों गाडियों को मिड्ट वन्टी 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 वन आपक की दोरान देखा है लेकिन इस बार गारियां ये बिलकुल क्लोज टूप प्रोडक्शन मोडल है गाडियां को किनोर में सपाई किया गया है थैंक्स पूर लेटाश पार रस लेन दोस्तों इमेज के अंदर हमें टोटल से गारियां दिखाई देर ही है दो तो न्यू एक QV 500 है जिसमें से एक के अंदर हमें मैसिफ पैंजरोम संदोर दिखाई दे रहा है एस धकिभालिए ती मोडरी कमें यू स्कॉर्फियों के दिखाई दे रहे हैं दो के अंदर संदोर एक विड़ा स hypoth जार दीकाई दे दोस्तो यह एक अच्छी खबर होने वाली है थार लवर के लिए थार अब मोर पाउरफुल इंजन ओप्शन के साथ आने वाली है यह इंजन इसका 180 PS तक की पाउर प्रिडूस करेगा यह कनवर्टाइबल हाल टोप वेरियंट होने वाला है थार का फ्यूचर के अंदर दोस्त पहले स्कोर्पियों को अगर देखें तो गाड़ी को फर्स टाइम जनरेशन अपडेट मिलने वाला है सेकंड जनरेशन थार वाले प्लेटफों पर ही स्कोर्पियों बेस्ट रहने वाली है जिससे गाड़ी अब पहले से बहुत ज़्यादा मोडरन और बीगर हो गई है न्यू एलेटी हैडलप क्लस्टर भी रहेगा गाड़ी के अंदर एंड़ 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 से वाइडर सेंट्रल एंड लोवर एयर डैम्स न्यू फ्रंट बंपर के अंदर सी शेप एलेडी ड्यारेल्स लगे होंगे एश्वी को ओवराल डिजाइन पहले के जैसे ही बोक् प्लेट रहने वाली है और अगर न्यू एक्षिव 500 को देखे तो दोस्तों वह भी अब साइज में पहले से ग्रोव हुई है गाड़ी सीख सीटर और सेवन सीटर ले आउट के साथ ओफर की जाएगी गाड़ी अब पहले से मोडरन बोल्डर और स्पोर्टी बना दी गई है गाड़ी के अंदर चित्ता इंश्पाइड लार्जट सेवन स्लोट ग्रिल लगाए गई है और न्यू एंगुलर हैटनप कलस्टर विद बूमरेंज सेब लेडी डियारेट्स लगाए गई है और दोस्तों हमें पता है आगे चल कर यह महिंदर की फ्लैक्शिप कार भी होने वाली है तो गाड़ी के जितनी तारिफ की जाए उतनी कम है गाड़ी में रैप राउंड एलेडी टेल लैंप्स रूफ इंटीग्रेटिड स्पोईलर विद ब्रेक लाइट से सार्क फिन एंटेना एपिलर मांटेड ओवर्वेंस विद इंटीग्रेटिड ब्लिंकर से स्लो सब्सक्राइब और दोस्तों जो सबसे अच्छी बात होने वाली है कि दोनों गाडियों के अंदर अब हमें न्यू इंजन ऑप्शन मिलने वाले हैं इन में से फर्स्ट इंजन 2.2 लिटर एम होक डिजल इंज रहेगा और सेकिंड 2.0 लिटर ट्रबोचार्ज एम स्तालिन पै्ट्रोल इंजन रहेगा सकॉर्पियों के अंदर ये एंजन 158 BHP की पाउर 152 BHP की पाउर प्र плох प्र्टूज करेंगे वहीं दूसरी शग्न अनिमे से किसी गाड़ी का वेट कर रहे हैं तो आप मुझे कमेट करके जरूर बताएगा और आपका कोई भी स्वाल न्यू एक्षवी 500 और स्कोर्पियो से लेटिड है तो आप मुझे कमेट करके जरूर पूछ सकते हैं दोस्तों आज की वुझे बस इतना ही I hope वीडिया आप को पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक के साथ शेयर जरूर करिएगा अगर आप हमारे चैनल पर फर्स टाइम आयो हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आगने घंटी को जरूर दबा दें थैंक्यू ओल उफ यू